नमस्कार दोस्तों, आइए चलिए सीखते हैं room coolar ka kanexan करना। प्लास्टिक का कूलर है जिसमें तीन स्विच लगा हुआ है, रेगुलेटर स्विच और एक फैन मोटर है तीन स्पीड का, और एक वाटर पंप है और एक स्विम मोटर है। इसमें टोटल तीन मोटर लगा हुआ है और तीन रेगुलेटर स्विच लगा हुआ है। एक फैन स्विच है जिसमें चार पॉइंट है, एक फेस का है और तीन लो मीडियम हाई का है। और वाटर पंप का एक स्विच है जिसमें दो पॉइंट है, जिसमें फेस का वायर एक इन होगा और एक आउट होकर जाएगा वाटर पंप में। तीसरा स्विम स्विच है जो ग्रिल हवा को लेफ्ट राइट करता है। इसमें भी दो पॉइंट है जिसमें एक फेस के वायर को इन किया जाएगा, दूसरे से आउट होके स्विम मोटर में चला जाएगा। इसका नियम समझते हैं। न्यूट्रल के पहले मेन लीड का न्यूट्रल वायर, न्यूट्रल का कनेक्शन करेंगे। न्यूट्रल के वायर को सभी मोटर के एक एक पॉइंट में डायरेक्ट जोड़ देंगे। इसमें देखिए कॉमन है, कॉमन पॉइंट में जोड़ेंगे। उसके बाद स्विम मोटर में भी कॉमन में जोड़ेंगे, न्यूट्रल में, और वाटर पंप में भी जोड़, जोड़ देंगे न्यूट्रल का वायर। का वायर एक कॉमन में जुड़ गया फैन मोटर के। उसके बाद यह है वाटर पंप, इसमें भी जुड़ेगा। अब एक क्या है स्विम मोटर, स्विम मोटर में भी कॉमन वा-, न्यूट्रल वायर जुड़ेगा। ये न्यूट्रल का कनेक्शन पूरा हो गया। अब बचा क्या फेस का, मेन लीड का फेस का भी कनेक्शन बाकी है, इसका करेंगे कनेक्शन। फेस को वायर को कहाँ जोड़ेंगे? सबसे पहले स्विच के एक एक पॉइंट में जोड़ेंगे फेस का वायर। तीन स्विच है, तीनों स्विच के एक एक पॉइंट में जोड़ेंगे डायरेक्ट। फर्स्ट फैन स्विच में जुड़ गया, उसके बाद वाटर पंप स्विच में, इसके बाद स्विम स्विच में जोड़ेंगे डायरेक्ट स्विम स्विच में। अब इसमें क्या बचा है, फैन मोटर में क्या बचा है, लो मीडियम हाई का पॉइंट बचा है। इसको जोड़ देंगे फैन स्विच से, लो का लो वाले पॉइंट से जोड़ेंगे, लो का लो पॉइंट से जुड़ गया। मीडियम का मीडियम पॉइंट से जोड़ा जाएगा, मीडियम, और हाई का हाई पॉइंट से।
जोड़ गया। अब ये फैन मोटर का कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब बचा क्या, वाटर पंप का कनेक्शन। तो वाटर पंप स्विच से जोड़ेंगे इसको, एक स्विच से फेस इन हुआ है, दूसरा से आउट करा के वाटर पंप से जोड़ देंगे फेस से। वाटर पंप का भी कनेक्शन हो गया। उसके बाद स्विम मोटर, स्विम मोटर का भी जोड़ देंगे स्विम स्विच से। न्यूट्रल डायरेक्ट जुड़ा हुआ है और उसको फेस से ऐसे जोड़ देंगे। अब तीन स्पीड कूलर का, प्लास्टिक कूलर का कनेक्शन पूरा हुआ। इसमें रूम कूलर में मुख्य इलेक्ट्रिकल भाग कौन कौन सा है, fan switch, water pump switch, swing motor switch, fan motor, water pump, main lead, capacitor. Capacitor जो चार एम एफ डी का लगता है इस मोटर में। इस तरह हमारे रूम कूलर का वीडियो का कनेक्शन पूरा हुआ। वीडियो, हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।